Relation between focal length of and radius of curvature of spherical mirror. देखो पहले बात तो रिलेशन बताने के पहले थोड़ा दिमाग लगा लीजिएगा, <clears throat> आगे चल के हमको इमेज भी बनानी पड़ेगी। इमेज बनने के लिए, प्रतिबिंब बनने के लिए, थोड़ी सी वो हिंदी बोलते रहेंगे, दो लाइट रे का मिलना जरूरी है, ठीक है। तो अब भाई किसी भी लेंस में, किसी भी मिरर में बहुत सारी लाइट पड़ती है ना, तो हम वो लाइट्स लेंगे जिनके रिफ्लेक्शन का, जिनके परावर्तन का नियम हमको मालूम है। थोड़ा हिंदी एडजस्ट करिएगा, जिनके रिफ्लेक्शन का रूल हमको मालूम है। तो देखिए हम करेंगे क्या, समझिएगा। किसी भी मिरर में, मैं ये कौन सा मिरर है ये, यानी कि अवतल दर्पण है ये, ठीक है। किसी भी मिरर में तीन प्रकार की लाइटें हमको मालूम है। ये प्रिंसिपल एक्सिस है, मुख्य अक्ष है। अगर इसके पैरेलल लाइट डालोगे तो कहाँ से होकर जाएगी, फोकस से, ये हमको मालूम है, ठीक है। अगर लाइट सेंटर ऑफ curvature, जो वक्रता केंद्र होता है, उस पे डालोगे तो वहीं नहीं रहेगी, उसी रास्ते लौट आएगी, वहीं रखी रह जाएगी,
नहीं, हमने वही बोला, उसी रात।
उसी रास्ते वापस आएगी। क्यों? उसका कारण होता है ना कि स्फीयर में अगर आप सेंटर से लाइट डालते हो तो ये इसके नॉर्मल होता है, परपेंडिकुलर होता है। भाई आप ध्यान से देखिएगा, एक सर्कल बनाइए और ये छोटा सा पार्ट लीजिए, तो छोटा सा पार्ट में ये टेंजेंट हो जाएगी ना, स्पर्श रेखा, और इस पर रेडियस हमेशा कैसी होती है, परपेंडिकुलर। और रिफ्लेक्शन का रूल, परावर्तन का रूल हमने पढ़ा है कि अगर नॉर्मली कोई लाइट गिरती है लंबवत तो उसी रास्ते वापस लौट जाती है, तो ये उसी रास्ते वापस लौट जाती है। और तीसरा रूल ये है कि अगर पोल पर लाइट को गिराओगे तो जिस एंगल पे गिराओगे उसी एंगल पे ये वापस लौट के आएगी। लगभग तीनों एक ही पॉइंट पे कट करेंगे, ठीक है। तो हम इस मिरर में ये तीन नियम हम जानते हैं। तो जब भी कहीं इमेज बनानी होगी, प्रतिबिंब बनाना होगा, उसमें हम इन्हीं तीन लाइट ट्रिक में से दो लाइट का इस्तेमाल करेंगे। तो ये रफली डायग्राम अपने लिए बना लीजिए आप, फिर दूसरा डायग्राम बना दें, फिर हम प्रूफ करते हैं। अब देखिए अगर दूसरा मिरर है तो क्या करेंगे, ये है कौन सा मिरर है, ये Concave mirror है, सॉरी हाँ ConvexMirror है, उत्तल दर्पण। ये प्रिंसिपल एक्सिस है, मुख्य अक्ष है। अब इसके नियम देखिए, इसमें जो लाइट रे पैरेलल जाएगी वो नॉर्मल से दूर हट, दूर हट जाएगी, और ये कहाँ से निकलती हुई अपीयर होगी, फोकस से निकलती हुई अपीयर होती है। मैं लगता है ये यहाँ से निकल रही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ जब हम देखते हैं तो हमको ऐसे लाइट नहीं दिखती है, हमको सीधी लाइट दिखती है, ठीक है, पहला नियम। दूसरा ये हुआ कि जैसे ये इसका सेंटर है और कोई लाइट रे सेंटर तरफ आ रही है, आ जाएगी, रास्ते में मिल जाएंगे। ये लाइट आ कहाँ रही है, ये लाइट आ रही है सेंटर की तरफ। अगर ये ना होते तो कहाँ पहुँच जाती, सेंटर पे। रास्ते में मिलेंगे, कहाँ जा रही हो, समोसा ले जा रहे हैं, जाओ घरे जाओ, हम लेके आ रहे हैं। ये उसी रास्ते वापस लौटा देंगे।
ठीक है, ये दूसरा रिफ्लेक्शन। यहाँ सब अपीयर्स हो रहा है, यहाँ पर एक्चुअली में लाइट इधर नहीं आ रही है, ठीक है। अच्छा, अगर पोल पे लाइट गिरेगी, ऐसे गिरी मान लिया, तो जिस एंगल पे गिरेगी उसी एंगल पे इसका रिफ्लेक्शन हो जाएगा। ये अगर आई पे गिरेगी तो आई। तो ये तीन नियम हमारे रिफ्लेक्शन के हमको मालूम है, इन्हीं तीन लाइट की हेल्प से हम इमेज बनाएंगे, ठीक है, नोट करिए। तो ये रिलेशन पहले तो हम प्रूव करने जा रहे हैं फॉर Concave mirror. Concave mirror ये है आपका अवतल दर्पण। अवतल दर्पण के लिए देखो कैसे प्रूव करेंगे, सावधान ध्यान से समझिएगा। ये एक Concave mirror है, लैंग्वेज नहीं लिखूंगा मैं, लैंग्वेज किताब में लिखी हुई है। ये एक Concave mirror है, ये एक अवतल दर्पण है। अब सिंपल सी बात है, आपको RadiusOfCurvature चाहिए और फोकस चाहिए, इसमें रिलेशन है तो आपको कहीं ना कहीं से सेंटर को भी शामिल करना पड़ेगा। ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। ये पॉइंट क्या कहलाता है, पी। इसका एपर्चर बहुत छोटा है, इसका जो द्वारक है उसको द्वारक कहते हैं, हुआ है नहीं हिंदी वाले कल बताना चाहते थे, एपर्चर माने द्वारक होता है, बाद में याद आया। देखो एक लाइट रे गिरी, ये लाइट रे का नाम दे दो ए बी, एक लाइट रे गिरी एक, ठीक है। अब जिस पॉइंट पे गिरेगी वहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस चाहिए ना, आपतन कोण, उसके लिए नॉर्मल चाहिए, अभिलंब चाहिए। तो इस पे अगर नॉर्मल खींचोगे कहाँ से जाएगा, कहाँ से जाएगा, सेंटर से जाएगा। अभी हमने कहा था किसी भी सर्कल में या स्फीयर में अगर कोई परपेंडिकुलर खींचते हो तो कहाँ से होकर जाता है, सेंटर से। तो यहाँ से हमने इसको नॉर्मल खींच दिया, ये क्या हो गया, नॉर्मल, अभिलंब कहते हैं। अब ये लाइट जो इससे एंगल बनाएगी उसको क्या कहेंगे, एंगल ऑफ इंसिडेंस, आपतन कोण। अब लाइट इसी एंगल पर वापस रिफ्लेक्ट होके आएगी, ये एंगल क्या होगा, आर, ठीक है। ये कहाँ से होकर जाएगी लाइट, फोकस होकर जाएगी ना। डायग्राम क्लियर हो गया, डायग्राम क्लियर हुआ। ए बी लाइट गई और ये आपका जो बी सी है वो नॉर्मल है, अभिलंब है, और लाइट कहाँ से होकर जाएगी, फोकस होकर के निकल जाएगी। डायग्राम क्लियर हो गया। अब आपको किसके बीच रिलेशन चाहिए, focal length और RadiusOfCurvature. कहाँ से दूरी नापी जाती है, पोल से। देखिए ये हम पहले मान लिए हैं कि ये जो मिरर है ना, इसका एपर्चर छोटा है, है ना। B point very close to P है। बी कहाँ पर है, पी के पास है, लगभग पी के पास है। जो दूरी बी से नापी जाएगी वो मान लेते कहाँ से नापी जा रही है, पी से नापी जाती है। डायग्राम क्लियर हो गया, इस डायग्राम के बारे में लिख सकते हैं। अच्छा पहले देखिए ये एंगल क्या होगा, आई होगा। क्यों?
क्योंकि अल्टरनेट एंगल है, यानी आप कह सकते हैं कि angle A B C, A B C बराबर angle F C B, F C B दोनों आई है ना, क्यों है? क्योंकि दोनों अल्टरनेट एंगल्स हैं। Hindi में क्या कहते हैं? एकांतर कोण है, Hindi में लिख लीजिएगा एकांतर कोण है। अब देखिए ध्यान से, रिफ्लेक्शन का रूल क्या कहता है कि एंगल आई और एंगल आर इक्वल है by law of reflection, by law of reflection. परावर्तन का नियम क्या कहलाता है कि angle I is equal to angle R. अब जरा ध्यान से समझिएगा, ये दोनों एंगल इस ट्रायंगल में विराजमान है। ये आई बराबर आर बता रहे हो ना, ये वाला आई और ये वाला आई है तो एक ही चीज। अगर हम ट्रायंगल ले लें B C F, in triangle B C F angle I बराबर एंगल आर बोल रहे हो ना, और किसी भी ट्रायंगल में अगर दो एंगल्स इक्वल होते हैं तो उनकी साइड्स का क्या रिलेशन होता है? उनकी जो साइड्स होती है इक्वल होती है ना, यानी कि आई के सामने कौन है? एफ बी है। आई के सामने कौन है? एफ बी है। और आर के सामने कौन है? सी एफ है। दोनों इक्वल होंगे ना। ये नियम होता है किसी ट्रायंगल में, अगर दो एंगल इक्वल हैं तो उनके सामने की साइड्स इक्वल होती हैं। अच्छा, अब देखिए, आप एफ बी लिख रहे हो ना, दूरी कहाँ से नापनी है? पी से, और आपने पहले माना बी जो है पी के बहुत, तो एफ बी को क्या लिख सकते हैं? एफ पी। तो एफ बी को लिख दिया हमने F P is equal to C F, यहाँ लिख देंगे एस एफ बी बराबर किसके है? एफ पी के है। ठीक है, दूरी कहाँ से नापनी है? पोल से। दूरी कहाँ से नापनी है? पोल से, इसको ध्रुव कहते हैं। देखो एफ पी तो यहाँ से नाप रहे हो ना, लेकिन सी एफ कहाँ से नाप रहे हो? यहाँ से नाप रहे हो, तो सी एफ को क्या ले सकते हैं? पी से नापिए जरा, पी सी में से पी एफ माइनस कर दो। तो पहले इसको आप नोट करो, जगह नहीं है, नोट करिए इसको, यहाँ से उसको रब करेंगे ऊपर वाली चीज़। देखिए एफ पी तो दूरी पी से नाप रहे हो ना, तो एफ पी तो ऐसे ही रहेगा। अब देखो सी एफ क्या हो जाएगा, सी एफ निकालने के लिए अगर पी सी में से पी एफ माइनस कर दो तो यही मिल जाएगा ना, सही कह रहा हूँ ना। तो इसको क्या ले सकते हैं, P C minus P F को या एफ पी को, एफ पी को इधर ले आओ, तो टू एफ पी बराबर पी सी हो गया ना। तो एफ पी, एफ पी क्या है, फोकस दूरी है ना, focal length, और पी सी क्या है, रेडियस है। तो एफ is equal to क्या हो जाएगा, आर बाई टू, यानी कि जो फोकस होता है वो रेडियस का आधा होता है। प्रूफ हो गया, समझ में आई बात, बहुत इंपॉर्टेंट प्रूफ नहीं है वैसे।
अब देखिए कॉन्वेक्स के लिए डायग्राम बनाइए पहले तो, सावधान, ये आपका है ConveXMirror. तो डायग्राम बढ़िया नहीं बन पाता हमसे, अरे ठीक है जैसा बनता है वैसा बनता है। ये ConveXMirror है, इसका उभरा हुआ जो भाग है वो लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये आपका पोल है। अब देखो ध्यान से, यहाँ से एक लाइट गिरी ए बी, हम बिल्कुल वही नाम दे रहे हैं जो आपने पीछे पढ़ा था, और वही प्रूफ होगा, डिटो वही प्रूफ हो जाएगा। और हमने कहा इसका जो एपर्चर है वो छोटा है, तो ये बी पॉइंट लगभग लगभग, तो आप कहेंगे यही बनाओ ना, अब यही बनाओगे, अभी हम बना दें, ये लेंस है, ये लाइट गई है, ये रिफ्लेक्ट हुई, समझ में आ रहा है, तो मजबूरी उसको हम जूम करके दिखा रहे हैं, भाई जूम हो गया है। अब लाइट को रिफ्लेक्ट कराना है तो नॉर्मल कहाँ से पास होगा, ये है नॉर्मल, कहाँ से पास होगा, सेंटर से, ठीक है, थोड़ा सीधी लाइन बना दो। तो ये एंगल कितना होगा, आई होगा ना। अब जरा एक बात ध्यान से समझिएगा, ये लाइन और ये लाइन पैरेलल हैं, बाद में बताते हैं। अच्छा ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा ऐसे, कितने एंगल पर, आर एंगल पर, और इसको पीछे बढ़ाएँगे तो कहाँ से निकलता हुआ अपीयर हो रहा है, फोकस से। यही डायग्राम पीछे बनाया था, लगभग डिटो यही है आपका। अब देखिए, अब इस ट्रायंगल में घुसना पड़ेगा हमको, सावधान। ये एंगल कितना होगा,
ये एंगल सर are के बराबर।
आर होगा ना, वर्टिकली अपोजिट एंगल। दो लाइनें ऐसे कट करती हैं तो इनके आमने सामने के एंगल इक्वल होते हैं ना, तो ये एंगल आर हो जाएगा। ये एंगल कितना होगा, आई होगा ना। ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं और ये आपके संगत कोण है, करस्पॉन्डिंग एंगल, तो ये इक्वल हो जाएँगे ना, ठीक है। देखिए इनका नाम हमेशा करस्पॉन्डिंग रहता है, जब इक्वल होते हैं तो पैरेलल हो जाता है। मतलब ऐसा नहीं कि अगर लाइनें टेढ़ी हैं ऐसे तब भी इसका नाम अल्टरनेट है, ऐसा नहीं नाम नहीं, नाम वही है। जब ये इक्वल हो जाएँगी तो ये लाइनें कैसी हो जाएँगी, बस ये कंडीशन है, ठीक है। क्या आप समझेंगे पैरेलल के केस में क्यों होता है। डायग्राम समझ में आ गया? तो आप देखेंगे by law of reflection, by law of reflection वो एंगल इक्वल क्यों हो गए लिखना पड़ेगा आपको। जैसे वहाँ पर मैंने अल्टरनेट लिखा था, यहाँ पर लिखेंगे आप करस्पॉन्डिंग है, संगत कोण कहते हैं Hindi में। By law of reflection, reflection angle I is equal to angle R होता है। वो ये तो ये वाला एंगल हम देख रहे हैं ना, वो बाई चांस यहाँ फिट हो गया। तो इस ट्रायंगल पे आ जाओ, in triangle C F B, in triangle C F B दो एंगल इक्वल बता रहे हो ना, एंगल आई बराबर बता रहे हो एंगल are, और किसी भी ट्रायंगल में दो एंगल इक्वल हो तो उनके सामने की साइड्स भी इक्वल होती हैं। भाई जितना बड़ा मुंह फैलाओगे एंगल से उतनी बड़ी समान मात्रा की रोटी आपके मुंह में आएगी, नहीं मतलब नहीं आएगी, बड़ी आ जाएगी। बोले नहीं हम लपेट खा लेंगे। वो एक है क्या बता रहे हैं, क्या बताया पता नहीं।
नहीं, झाड़ू वाला काम खत्म हो गया, झाड़ू फ्लक्स अलग बात है। देखिए आई के सामने कौन सी साइड है? एफ बी है, और आर के सामने कौन सी साइड है? सी एफ है। दूरी कहाँ से नापनी है? दूरी पी से नापनी है ना, तो बी तो गड़बड़ कर रहा है, तो बी को हम क्या मानेंगे? पी के बहुत नज़दीक है, तो एफ बी को क्या लिखेंगे? एफ पी। तो ये हो जाएगा F P is equal to C F. आपने यहाँ क्या किया है कि एफ बी को क्या मान लिया है? एफ पी। क्यों माना है? आपने मान लिया है कि इसका जो एपर्चर है, इसका जो वो छोटा है, इसलिए B is very close to P, V P के बहुत नज़दीक है, टेंड्स टू पी, हाँ B tends to P, mathematical language, very good. F P is equal to, अब ज़रा सी एफ को देखो, दूरी कहाँ से नापनी है? पी से। सी एफ को क्या ले सकते हो? सी पी में से एफ पी माइनस कर दो, तो इसको लिखेंगे C P minus F P. रटिएगा नहीं, समझ के करिए, बहुत ईजी है। एफ पी को इधर ले आओ तो टू एफ पी बराबर सी पी। ये दूरियाँ आपको मालूम है किसको बताया जा रहा है, यानी ये फोकस है, तो two F is equal to R, तो एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी? आर बाई टू। यही प्रूफ करना था ना, ये पीछे वाला भी प्रूफ यही था, ठीक है, नोट करिए। चूँकि बढ़िया सी चीज़ बतानी है इसलिए हम बढ़िया सा डायग्राम बना रहे हैं, बड़ा सा। देखिए ये है प्रिंसिपल एक्सिस, ये है प्रिंसिपल एक्सिस, मुख्य अक्ष, पूरा लिखिएगा। आप सुनिए ध्यान से। लाइट पैरेलल डालनी है हमको, तो ये लाइट यहाँ पड़ी है और ये लाइट यहाँ पड़ी है, ठीक है। जो प्रिंसिपल एक्सिस के नज़दीक होती है उसको कहते हैं मार्जिनल, सॉरी पैराक्सियल रेज कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? कहते हैं पैराक्सियल, ठीक है। इसको ओपन, इसको बंद करिए पूरा। और जो दूर होती है उसको कहते हैं मार्जिनल, Hindi में इसको सीमांत कहते हैं, इसको कुछ ऐसे ही कहते हैं, नहीं हमको नाम नहीं याद है, ठीक है। आप जरा देखिए ध्यान से, एक मिनट रुकिएगा। दोनों के रिफ्लेक्शन के रूल अलग होते हैं। ये वापस आएगा कहाँ से गुजरेगा? फोकस से, और ये थोड़ा सा, अब देखो ध्यान से, ये ज़्यादा अगर इसका ना, एक मिनट, इसको दूसरी तरीके से समझिएगा। इसका आप, आपके सिलेबस से मतलब नहीं है, लेकिन बहुत ही जब माइन्यूट क्वेश्चन जब पूछा जाता है ना, जिसको कहते हैं बाल की खाल निकालना, जैसा नीट वगैरह में निकालते हैं, तो वो यहाँ पर गड़बड़ होगा। देखो अगर आप इसका नॉर्मल खींचें तो कहाँ से खींचेंगे आप? सेंटर से। तो सेंटर से खींचोगे तो यहाँ से मिला दो और इसके लिए यहाँ से मिला दो, दोनों में एंगल छोटा किसका होगा? ये एंगल छोटा होगा, ये एंगल बड़ा होगा। ये छोटा है तो छोटे एंगल से घूमेगा तो दूर जाके मिलेगा, और ये बड़े एंगल से घूमेगा तो नज़दीक जाके मिलेगा। यानी ये जो मार्जिनल है वो पहले मिल जाता है एफ वन पे और पैराक्सियल दूर मिलता है एफ टू पे। नहीं समझे? तो यानी ये नियम गड़बड़ हो जाता है। ये अलग-अलग रेज अलग-अलग पॉइंट पे जाके मिलती हैं, ठीक है।
तो हम चाहते ये हैं कि जो रूल हमारा है इसमें एंगल छोटा रहे, तो एंगल छोटा रहे तो किसके लिए प्रूफ है, ये एक्चुअली में पैराक्सियल के लिए ट्रू कहलाता है। यह एंगल छोटा होता है, भाई जब बहुत छोटा होता है कॉस थीटा तो कॉस थीटा वन हो जाता है, तो इसलिए पैराक्सियल के लिए ट्रू होता है और मार्जिनल के लिए नहीं ट्रू होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस कमी को दूर करने का तरीका ये होता है कि जो मार्जिनल है ना, इसको नज़दीक ले आओ। भाई एक सिंपल सी बात है, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये आपकी मम्मी है, ये आप हैं जो हियाँ रहते हो, और ये भाई साहब हैं जो दुबई में रहते हैं। दोनों घर आए, मम्मी किसको अपने नज़दीक ज़्यादा फटकने देंगी, आपको या दुबई वाले को? हाँ मेरा बेटा, मेरा बेटा दुबई से आया है। अच्छा, बहू भी उनकी बड़ी अच्छी कहलाएगी, रोज़ फ़ोन करती है ना, मम्मी क्या हाल चाल है, पानी पी लिया, ये खा, बेचारी वो रोज़ खाना बना रही है, रोज़ खिला रही है, वो जो दूर वाली रोज़ फ़ोन करती है, उसको फ़ोन ही करना क्या दिक्कत है वैसे भी। तो ये समझ में आ गई बात ना। तो अब क्या करें, ये दोनों एक ही जगह मिले, दुबई वाले को भी उन्नाव ले आओ। कैसे ले आए? दुबई को उन्नाव के नज़दीक कर दो। दुबई को हमने देखो उन्नाव में कर दिया, उन्नाव में लंदन है, नहीं मालूम, उन्नाव में हैदराबाद है, यहाँ पर सब शहर यहाँ पर हैं, लंदन है, हैदराबाद है, यूके है, सब हैं, मिलेंगे आप, हैं, है कहीं है। अब सुनिए ध्यान से, मैं करूँगा क्या, इधर देखिए, ये आपका एपर्चर था, इस एपर्चर को कम कर दीजिए, ऐसा इसको ऐसे कर दीजिए, यानी कि इसको पैराबोलिक शेप दे दीजिएगा, ऐसा कर दीजिएगा, ठीक है। अब ऐसा करने से क्या होगा, ये दोनों नज़दीक आ गए ना, तब एक ही पॉइंट से होकर के गुजरेंगे ये, ठीक है।
ये पैराबोलिक नहीं है। अच्छा अभी तो सर्कुलर है।
अगर इसको आप ज़्यादा घुमा दोगे तो ये, ये पैराबोलिक कहलाता है, ठीक है, परवलय का आकार का, तो इसमें नज़दीक आ जाएंगे। अब क्या हुआ, अब आप कहेंगे दुबई नदी कैसे आएगा, नदी कैसे आएगा मालूम है, हम ऑफिस से आए, बाइक से पहुंच गए घर, और ये ऑफिस निकले फ्लाइट से पहुंच गए घर, क्योंकि फ्लाइट तो घर के पास ही निकल पहुंचता है, तो हम भी पहुंच गए और वो भी पहुंच गए घर, दोनों एक साथ पहुंचेंगे। अब मम्मी को दोनों को सेम इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा। यही एक काम है, दुबई को उन्नाव ले आओ। समझ में आ गई बात, नोट कर लीजिए। यानी कि ये जो आपका रूल है एफ बराबर R by two, it is strictly followed for paraxial rays. एक नोट करके लीजिएगा कि F is equal to R by two strictly follows for paraxial rays. F is equal to R by two paraxial rays के लिए, इसको Hindi में पता नहीं क्या कहते हैं, इसको सीमांत कहते हैं और इसको कुछ कहते हैं, अब उसमें याद नहीं आ रहा, याद आ जाएगा तो ये बता देंगे, ठीक है, अभी नहीं याद आ रहा है।